हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम फुटबॉल खेल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम्स में इसी टॉपिक से सारे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। जैसे फुटबॉल एक खेल हो गया, ठीक है। अब इसका पहला पॉइंट क्या लिखा हुआ है? पहला पॉइंट लिखा हुआ है विश्व की सबसे बड़ी फुटबॉल संस्था, इनका नाम है इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन, ओके, जिसे हम लोग फीफा के नाम से जानते हैं, ठीक है, ओके। इसी तरह हम बात कर लेते हैं, ओके, भारत का दूसरा पॉइंट, भारत का पहला फुटबॉल क्लब ये डलहौजी क्लब कहला, डलहौजी क्लब था, ठीक है। भारत का सबसे पहला फुटबॉल क्लब का क्या नाम था जी? तो डलहौजी क्लब था, ठीक है, ओके। नेक्स्ट आप नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं, इसका परिमाप, फुटबॉल के मैदान का परिमाप क्या होता है? तो इस इसके मैदान का आकार लंबाई इक्यानवे से 120 मीटर हो सकता है, चौड़ाई 45 से इक्यानवे मीटर तक हो सकता है, ठीक है, ओके। अब हम इंपॉर्टेंट पॉइंट अब हम आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। यानी कि इंपॉर्टेंट पॉइंट कहने का मतलब है कि फुटबॉल में फुटबॉल खेल से रिलेटेड क्वेश्चन जो आपके बनते हैं यहाँ से बनते हैं और यहाँ से बनते हैं, ठीक है। यही दो यहाँ पे दो सेक्शन से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे आपको पूछ लेगा सेंटर, सेंटर जो शब्द है ये किस खेल से संबंधित शब्द है, तो आप बोलोगे ये फुटबॉल से संबंधित शब्द है, ठीक है। इसी तरह मिडफील्ड, स्ट्राइक, स्ट्राइक, उसी तरह बैक, फॉरवर्ड, गोली, kick, free kick, direct kick, okay, direct kick एक है, ठीक है, अलग नहीं है क्योंकि कॉमा का यूज आप देख सकते हैं, जहां कॉमा है वो अलग हो जाएगा, ठीक है। इन इनडायरेक्ट किक, इसी तरह corner kick, off side, sending off, okay, sending off, handball, tie breaker, sudden death, scissors kick, ये सभी के सभी शब्द किससे संबंधित है? आप बोलोगे फुटबॉल से संबंधित है, ठीक है। एग्जाम में ऐसे पूछेगा आपको, जैसे एग्जाम में पूछ लेगा आपको, यहाँ पे पूछ लेगा कॉर्नर किक, कॉर्नर किक शब्द जो है ये किस खेल से संबंधित है, तो आप बोलोगे फुटबॉल खेल से संबंधित है, ठीक है। अब हम यहाँ पे जानेंगे कि इस खेल में कौन कौन सा ट्रॉफियाँ जो है दी जाती है खिलाड़ियों को, ठीक है, ओके, खिलाड़ियों को सम्मानित किन किन ट्रॉफियों से किया जाता है, ओके। जैसे फीफा कप जो कि विश्व कप है ये दिया जाता है फुटबॉल में। इसी तरह यूरो कप ये भी फुटबॉल में, फुटबॉल के खिलाड़ियों को दिया जाता है। इसी तरह कोपा अमेरिका कप ये भी फुटबॉल खिलाड़ियों को दिया जाता है। इसी तरह और भी देख सकते हैं European champion club cup, Santosh trophy ये इंपॉर्टेंट है, संतोष ट्रॉफी मैं कई बार देखा हूँ, पूछा गया है। डुरंड कप ये भी इंपॉर्टेंट है, रोवर्स कप ये भी इंपॉर्टेंट है, सुब्रतो कप ये भी इंपॉर्टेंट है। इन सारे से आपको क्वेश्चंस ज़्यादातर देखने को मिलता है, ठीक है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण खेल स्थल, ओके, जैसे ये है लंदन इंग्लैंड में, ओके, जो कि वेम्बले कहलाता है, ठीक है, इसका प्रमुख स्थल है। इसी तरह सॉल्ट लेक स्टेडियम जो कि भारत के कोलकाता में है। फुटबॉल का जन्म इंग्लैंड में हुआ था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। इंग्लैंड में विश्व का पहला फुटबॉल क्लब शेफील्ड शेफील्ड फुटबॉल क्लब का गठन हुआ था, ठीक है। यहाँ तक मैंने आपको बता दिया, नेक्स्ट पॉइंट ये आपका था, ठीक है, ओके। तो इस तरह मैंने आज के इस वीडियो में फुटबॉल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको बताया और ये भी बताया कि आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस बनते हैं सिर्फ ये दो टॉपिक से ही ज़्यादातर बनते हैं। पहला आपको बोल देगा ये शब्द किस खेल से संबंधित है, दूसरा ये trophy किस खेल से संबंधित है। इसी से क्वेश्चंस आपको देखने को मिलता है 99%, ओके। तो इसी तरह हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So thank you.